नमस्कार, DIGIANA NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर प्रतीक श्रीवास्तव और डिजियाना विशेष में आप देख रहे हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री अनिल शास्त्री को, जो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। दर्शकों, आप जानते हैं कि अनिल शास्त्री भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के सुपुत्र हैं और लाल बहादुर शास्त्री भारत के एक ऐसे अनमोल रत्न थे, रत्न हैं, जिनकी ईमानदारी, जिनकी सादगी, जिनके उच्च आदर्श और सिद्धांत आज भी सबके सामने हैं और आज भी उनका यशोगान किया जाता है। अनिल जी लंबे समय से कांग्रेस में हैं, हिंदी विभाग के अध्यक्ष हैं, पूर्व में केंद्रीय मंत्री रहे हैं, कई बार संसद में सदस्य रहे हैं, यूपी की राजनीति करते रहे, फिलहाल मध्य प्रदेश में भी सक्रिय हैं। मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में से उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी। बहुत शुरुआती दिनों में वे जब वोल्टास की सर्विस में हुआ करते थे तब इंदौर में पदस्थ थे। इंदौर से उनका विशेष स्नेह और संबंध है और फिलहाल हिंदी विभाग के अध्यक्ष के रूप में कांग्रेस के नेतृत्व को वे सलाह देते रहते हैं, मार्गदर्शन देते रहते हैं। सोनिया गांधी के बहुत ही नज़दीकी कार्यकर्ताओं में से एक। अनिल जी, आपका बहुत स्वागत है। अनिल जी, इन दोनों एक ऐसा दौर चल रहा है जिसमें राजनीति के जो पुरोधा थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल और भी दूसरे दिग्गज नेता, उनकी मर्यादा हरण के प्रयास हो रहे हैं, उनका प्रतिमा भंजक हो रहा है। आए दिन सोशल मीडिया पर पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में नाना प्रकार की बातें चलती रहती हैं। कश्मीर के मुद्दे पर संभवतः उनसे कुछ गलतियां हुई होंगी, लेकिन उसको लेकर जिस तरह से सोशल मीडिया पर और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है, ऐसा लगता है जैसे जवाहरलाल नेहरू और सरदार पटेल में कोई बहुत जानी दुश्मनी हो और जवाहरलाल नेहरू जो है कोई बहुत बड़े देशद्रोही हो। और उसी श्रृंखला में एक बात और भी बार-बार कही जाती है कि लाल बहादुर शास्त्री जी के साथ बड़ा अन्याय हुआ इंदिरा जी के द्वारा और सब कांग्रेस के द्वारा। तो ये दौर जो लोग अब नहीं है, जिन्होंने देश को अपना पूरा जीवन दे दिया, अब नहीं है, उन सब की इस तरह से छिचालेदारी करना कहाँ तक उचित मानते हैं आप?
देखिए, इसमें सच्चाई नहीं है और एक विशेष दल समय-समय पर इस तरह की बातें उछालता रहता है और उसका मुख्य कारण ये है कि कभी-कभी वो ये दल मुद्दा विहीन हो जाता है। चुनाव में काफ़ी वादे किए जाते हैं, फिर वादों से मुकर जाते हैं और चुनाव के बाद जब नतीजे आते हैं, लोकसभा की बात छोड़ दीजिए, लेकिन विधानसभा हमने देखा, राज्यसभा, अब राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस फिर से सत्तासीन हुई। और जो उन्होंने अंदाज़ा लगाया था 370 का अनुच्छेद हटाने के बाद कश्मीर में कि हरियाणा और महाराष्ट्र के चुनाव में उनको प्रचंड बहुमत मिलेगा, वो भी ऐसा नहीं हुआ। तो ये स्वाभाविक है कि ये दल जिसको हम भारतीय जनता पार्टी के नाम से जानते हैं, ये दल क्योंकि अपने वादों से मुकरा है और सरकार के रूप में विफल रहा है, किस तरह से आपने देखा जीडीपी गिरती जा रही है, तो इस तरह के लोगों का ध्यान जो है वो मुख्य मुद्दों से हटाने के लिए ये काम करते हैं। जहाँ तक पंडित जवाहरलाल नेहरू और सरदार पटेल का सवाल है, पंडित नेहरू सारा देश जानता है, इतिहास इस बात का गवाह है कि देश की आज़ादी में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा, महात्मा गांधी के नेतृत्व में, सरदार पटेल का भी रहा, और आधुनिक भारत के निर्माण में मुख्य तौर पे नेहरू जी का बहुत बड़ा योगदान रहा। इस सब बात को आधुनिक भारत को उनका निर्माता मानते हैं।
नहीं, पर कभी कभी आपको शास्त्री जी ने बताया हो, कभी घर में बात चली हो, आपने सुना देखा हो कि भाई आज कंफ्लिक्ट है पंडित नेहरू और पटेल में। शास्त्री जी दोनों के नज़दीक थे, शास्त्री जी खासकर नेहरू जी के बहुत नज़दीक थे शास्त्री जी,
हाँ, बातें हो, बातें होती थी, बातें होती थी, बातें होती थी। एक बात जैसे मैं बताना चाहता हूँ कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक पत्र लिखा, ये तो रिकॉर्ड में है, सरदार पटेल को, कि हम दोनों के बीच में थोड़े मतभेद भर रहे हैं। उस समय मतभेद व्यक्तिगत नहीं होते थे, मतभेद मुद्दों पर होते थे, विचारधारा पर होते थे, आइडियोलॉजी पे होते थे।
मुद्दों पर होते थे।
और इसलिए हम दोनों में फैसला कर लेना चाहिए कि एक को अपने पद से त्यागपत्र दे देना चाहिए। आज का ज़माना होता तो कुछ और होता, लेकिन सरदार पटेल ने उस पत्र के उत्तर में लिखा कि प्रिय जवाहर, मैं जानता हूँ हमारे मतभेद भर रहे हैं, लेकिन देश के प्रति जो कमिटमेंट है, जो प्रतिबद्धता है, हम दोनों की बराबर है। और तुम नौजवान हो, मुझसे उम्र में बहुत छोटे हो, देश के की जनता के लाडले हो, तो अगर ये फैसला होना है कि हम दोनों में से एक को अलग होना है, तो मैं इस्तीफ़ा देना चाहूँगा, मैं चाहूँगा कि तुम प्रधानमंत्री बने रहो। तो शास्त्री जी ने बताया, हम लोग छोटे हुआ करते थे, बताया कि पंडित जी बड़े भावुक थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू कार उठाकर वो गए सरदार पटेल के पास और उन गले मिलके उनसे उन्होंने माफ़ी मांगी। ये भारतीय जनता पार्टी और उनके नेता ये भी समय में कहते हैं कि कश्मीर को संयुक्त राष्ट्र में ले जाने का ये निर्णय जवाहरलाल नेहरू का था।
अब अंदर की क्या बात है इसके बारे में ना इतिहास गवाह है ना हम जानते हैं, लेकिन एक बात ये सामने आई है और अभी भी अखबारों ने और चैनलों ने लिखा बताया है कि ये एक कलेक्टिव डिसीजन था, ये कैबिनेट का फैसला था। संयुक्त राष्ट्र में गए वो ठीक था गलत है मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ, लेकिन आज जो अंतर्राष्ट्रीयकरण हुआ है 370 हटाने के बाद, जिस तरह से हम आइसोलेट हुए हैं इस मुद्दे को लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, वो इससे पहले कभी भी नहीं हुआ। आज कोई भी आता है, कोई चाहे वो अमेरिका हो या दूसरे मुल्क हो, वो पूरी तरह से भारत के साथ इस मामले पे नहीं है, क्योंकि आज इतने दिन हो गए, सौ दिन से ज़्यादा हो गया, लेकिन अभी वहाँ पे स्थिति नॉर्मल नहीं हुई है, सामान्य नहीं हुई, ये सब जानते हैं।
पर सर कश्मीर में तो कभी भी स्थिति सामान्य नहीं रही, पिछले 20 साल में कभी स्थिति सामान्य नहीं रही।
लेकिन इतनी इत, इत, इतनी खराब भी नहीं रही, इतनी खराब भी नहीं रही कि जो आज की है। 89 से काफ़ी ख़राब हुई, 89 से बहुत ख़राब।
और जहाँ तक 370 की बात है सर, तो आप देखें कि आ, सभी देशों ने ये माना है कि हमारा आंतरिक मामला है और हमने अगर हटाया है तो कोई गलत नहीं किया।
नहीं नहीं इसकी वो तो हमारा आंतरिक मामला है, लेकिन मैं ये कह रहा सारे सारे दुनिया में कश्मीर के मामले का इस समय इस समय जो है जिसको इंटरनेशनलाइजेशन कहते हैं वो हुआ है। तो जो उस समय हम संयुक्त राष्ट्र में गए उसके लिए केवल एक ही नेता जवाहरलाल नेहरू को के ऊपर सारी जिम्मेदारी थोप देना भी गलत है, क्योंकि ये कैबिनेट का डिसीजन था, कलेक्टिव डिसीजन था, उसमें सब थे। उस डिसीजन में श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी थे, उस डिसीजन में डॉक्टर अंबेडकर भी थे, उस डिसीजन में राजेंद्र, जो जो उस समय मंत्री थे, 47 में जो उनकी कैबिनेट थी, कैबिनेट नहीं है नहीं, शास्त्री जी तो उत्तर प्रदेश में कैबिनेट में थे, शास्त्री जी उस समय यूपी में होम मिनिस्टर थे।
शास्त्री जी भी थे उसमें।
सन बावन में पंडित नेहरू उनको लेके आए रेल मंत्री के रूप में, तो बाकी सब लोग थे। और जहाँ तक तीन सौ सत्तर का सवाल है, देखिए 370 का समर्थन तो मैंने भी किया था, मध्य प्रदेश से ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किया, महाराष्ट्र में मिलिंद देवरा ने भी किया, और मुझे तो प्लेन में सब समझ कई लोग हैं कांग्रेस पार्टी में जिन्होंने तीन सौ सत्तर तीन सौ
कांग्रेस में मतभेद है 370 को लेके, जो 370 हटाने के पक्ष में नहीं है, गुलाम नबी है, अंबिका है और बहुत सारे लोग हैं जो,
हाँ, बट कई ऐसे हैं कांग्रेस पार्टी के अंदर भी, हमारी लोकतांत्रिक पार्टी, जिन्होंने तीन सौ सत्तर का समर्थन किया, लेकिन अब देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि अभी तक कुछ हुआ नहीं है, उसका कुछ सीधा फायदा नहीं मिला।
पर कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है सर कि एक सवाल का तो आपने जवाब दिया पंडित नेहरू और जवाहरलाल जी के बारे में और सरदार पटेल के बारे में, लेकिन मैंने दूसरा सवाल उसके साथ जुड़ा हुआ पता क्या कि इंदिरा जी और शास्त्री जी के संबंधों को लेकर भी बहुत सारी बात होती है।
नहीं देखिए, इसमें प्रतीक जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये बिल्कुल भ्रामक प्रचार है, और लाल बहादुर शास्त्री जी और इंदिरा गांधी के बड़े अच्छे संबंध थे। मैं आप दिल्ली पहुंचकर आपको मैं एक बयान भेजूँगा इंदिरा गांधी का, जिसमें उन्होंने लिखा है कि राजनीति में वो बहुत इच्छुक नहीं थी, लेकिन राजनीति में सक्रिय होने की सलाह उन्हें शास्त्री जी ने दी और शास्त्री जी ने अगर सलाह नहीं ना दी होती तो वो राजनीति में नहीं आती, सक्रिय राजनीति में नहीं आती। और साथ ही इंदिरा जी आर के धवन हमेशा क्या करते थे, समय समय पे शास्त्री जी से सलाह मशवरा करती थी और शास्त्री जी पंडित जी से मिलने जाते थे, तब भी इंदिरा गांधी उनसे मिलती थी। और पंडित नेहरू कई बार कहते थे कि लाल बहादुर से इस बारे में बात कर लो, तो उनके संबंध बड़े अच्छे थे। कुछ लोग ये कहते हैं कि उनके साथ अन्याय हुआ, उनको जो स्थान मिलना चाहिए था इतिहास में और जो उनको स्थान मिलना चाहिए था,
ये मैं भी कहता हूँ कि शास्त्री जी को स्थान नहीं मिला।
वो देखिए ऐसा है कि जो वो केवल डेढ़ वर्ष के लिए प्रधानमंत्री रहे, डेढ़ वर्ष के कार्यकाल के वजह से, कम कार्यकाल की वजह से वो इतनी उपलब्धियाँ उनके शासनकाल में नहीं हो पाई जो वो करना चाहते थे। लेकिन मैं ये दावे के साथ कहना चाहता हूँ, अगर मैं इसलिए नहीं कि वो मेरे पिता थे, कि अगर शास्त्री जी जीवित होते तो देश का नक्शा ज़रूर बिल्कुल अलग होता और उनके उनका जो विजन था, उनकी जो दूरगामी दृष्टि थी, आ, उसके बारे में हम लोगों को थोड़ी सी जानकारी थी, क्योंकि हम लोग छोटे थे, बातचीत करते थे। बड़ा उनका क्लियर थॉट था, बहुत व्यवहारिक थे और हाई फाई वाले वो नेता नहीं थे। विदेश गए वो प्रधानमंत्री बनने के बाद, तब भी उनके पोशाक में कोई परिवर्तन नहीं आया।
बहुत सादगी पसंद थे। एक बार इलाहाबाद की सभा में वो इसलिए लेट हो गए कि वो अपना कुर्ता सिल रहे थे।
हाँ, तो ये सब था, तो ऐसी बात नहीं है। और इंदिरा जी के समय में जो हैदराबाद में स्टेडियम है, क्रिकेट स्टेडियम, इससे पहले राजीव गांधी से उसका नाम लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम रखा गया। साथ ही साथ जो है लाल बहादुर शास्त्री स्मारक दिल्ली में उसकी स्थापना कांग्रेस के शासनकाल में हुई। साथ ही साथ जो नागार्जुन सागर डैम है, उसमें भी उस डैम का नाम तेलंगाना में, अब तेलंगाना पहले आंध्र प्रदेश में, उसमें भी वो नाम लाल बहादुर शास्त्री के नाम पे रखा गया। तो होता रहा, लेकिन दुर्भाग्य से उनका कार्यकाल इतना छोटा रहा कि बहुत सी।
और एक एक शास्त्री जी की जो मौत है, रहस्यमय मौत है, उसके बारे में सच देश के सामने नहीं आ पा रहा। हमने ताशकंद पेपर्स पिक्चर भी देखी, किताबों में भी लिखा जाता है, लेख में भी लिखा जाता है। आप भी बहुत बड़े बड़े मुकाम पर रहे हैं और देश जानना चाहता है उनकी डेथ मिस्ट्री के बारे में।
देखिए, ताशकंद फाइल मैंने भी देखी और उसको समझने कि मैंने दो बार देखी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि 90% उसमें जो बातें बताई गई हैं और दिखाई गई हैं वो सही है।
उनकी मृत्यु कैसे हुई, मतलब जहर देने से हुई या वो नेचुरल डेथ थी, इसका पता नहीं चल पाया और चल पाएगा भी नहीं। लेकिन एक बात बिल्कुल तय है कि लापरवाही बरती गई उनके ठहरने की व्यवस्था को लेके। और भी जो प्रधानमंत्री के जहाँ ठहरते हैं, जो इंतजाम किए जाते हैं वो नहीं था। जैसे कि उनकी ठहरने की व्यवस्था शहर से, ताशकंद शहर से पंद्रह किलोमीटर दूर रखी गई। जो हमारे इनके साथ जो सिक्योरिटी वाले गए थे, एक कपूर साहब थे डीएसपी रैंक के, उन्होंने भी कुछ इतराज़ व्यक्त किया कि भाई इतने दूर क्यों है। तो क्या ताशकंद होटल में नॉन वेजिटेरियन खाना बनेगा, ये वो शास्त्री साहब जो हैं शाकाहारी हैं, तो इसलिए उनको अलग कर दिया है। और एक कुक भी उन्होंने नियुक्त किया था, जान मोहम्मद बेसी ने, वो उनका खाना वगैरह बना देता था, वेजिटेरियन खाना। उनके कमरे में कॉल बेल नहीं थी, उनके कमरे में कोई भी टेलीफोन नहीं था, आ, उनके कोई ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं रखा गया था उस विला में जहां उनको रखा गया था। केवल वही एकमात्र ऐसे डेलीगेशन के, हमारे डेलीगेशन के जो अध्यक्ष थे के रूप में वो उनको अलग रखा गया था। और वहाँ पे कोई एम्बुलेंस नहीं थी, वहाँ पे कोई ऐसे फर्स्ट एड की कहीं कुछ फैसिलिटी नहीं थी। जो यहाँ से एक डॉक्टर उनके साथ गया था,
उनका स्टाफ भी वहाँ उनके साथ नहीं था।
स्टाफ उनका अपना खुद का स्टाफ था जो प्रधानमंत्री के स्टाफ था एक दो, और डॉक्टर भी जूनियर डॉक्टर था जो राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल है, उस समय विलिंगडन हॉस्पिटल के नाम से जाना जाता था दिल्ली में, उस हॉस्पिटल के जूनियर डॉक्टर डॉक्टर चुक थे। तो इन सब बातों से थोड़ा सा ये लगा कि उनकी लापरवाही बरती गई। हालांकि मेरी माँ और मेरे परिवार के दूसरे सदस्य तो बिल्कुल श्योर हैं, उनको तो ज़रा से भी संदेह नहीं है। खाते मेरी माँ को, वो तो कहते थे कि उनकी मृत्यु जो है वो प्राकृतिक नहीं थी, नेचुरल नहीं थी और कोई फाउल प्ले हुआ। इसमें कई बातें उठ के आई। एक आर्टिकल लिखा था खुशवंत सिंह ने इलस्ट्रेटेड वीकली ऑफ इंडिया में बहुत साल पहले, शास्त्री जी के निधन के एक दो साल के बाद ही लिखा था। उसमें उन्होंने कहा था कि शास्त्री जी को एक स्कैम के बारे में जानकारी हुई थी। वो स्कैम में एक शिपिंग टाइकून थे धर्म तेजा, धर्म तेजा और कुछ हमारे अधिकारी, कुछ लोग उस स्कैम में शामिल थे। और ये बात शास्त्री जी को पता चल गई थी। उन्होंने कहा था कि आने के बाद मैं इस पर इंक्वायरी करूँगा, तो वो हुआ नहीं। तो वो लोग कहते हैं धर्म तेजा उस समय दो चार दिन ताशकंद में थे, तो उन्होंने प्रश्न किया है कि धर्म तेजा ताशकंद में उस समय क्या कर रहे थे। तो एक तो ये डाउट इसके वजह से हुआ कि भाई ये ऐसा हो सकता है। और आ, सबसे बड़ी बात ये कि उनकी जो सारा सामान आया, जो लाल डायरी जिस पे वो रोज़ लिखा करते थे, उस दिन भी रात को रात को सोने से पहले लिखा होगा, वो डायरी उनके साथ नहीं आई।
उन्हें डायरी लिखने की आदत थी।
मेरा ये कहना है केंद्र सरकार से, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ये हमेशा जब विपक्ष में थे ये बात उठाया करते थे, उनके जो मौत से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं उनको डिक्लासीफाई कर देना चाहिए। आज ही अखबार में आया कि सुभाष चंद्र बोस के मृत्यु से संबंधित जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनका खुलासा कर दिया गया, कुछ सार्वजनिक कर दिया गया है।
सार्वजनिक सार्वजनिक कर दिए गए हैं वो।
तो इनको भी सार्वजनिक कर देना चाहिए, क्योंकि इससे ये है कि दूध का दूध पानी का बिल्कुल साफ हो जाएगा।
सर, जैसे आपने कहा कि आपकी माँ को और आपके पूरे परिवार को ये यकीन है पक्का कि उनकी मौत जो है वो प्राकृतिक नहीं थी, उनके साथ फॉल प्ले हुआ। क्या फॉल प्ले में अंतर्राष्ट्रीय ताकतें उस समय की सीआईए या केजीबी या भारत की कुछ ताकतें शामिल थी?
केजीबी तो नहीं हो सकती है, क्योंकि अपने ही देश में रूस ये नहीं करवाएगा, क्योंकि ये उनके लिए शर्म की बात हो जाती है। देखिए, सीआईए कुछ भी कर, सीआईए तो मर्डर वगैरह कराते हैं, और शास्त्री जी एक बहुत ही सशक्त नेता के रूप में उभर के आ रहे थे। खासतौर से जब उन्होंने पाकिस्तान की धमकी, उस समय के राष्ट्रपति लिंडन जॉनसन की धमकी को उन्होंने बिल्कुल ठुकरा दिया और ये कह के कि हम हफ्ते में एक समय भोजन नहीं करेंगे, लेकिन हम आपके आगे गेहूं के लिए खाने के लिए हाथ में गेहूं नहीं लेंगे।
आपसे गेहूँ नहीं लेंगे।
तो इस तरह की बातें, और जो पाकिस्तान पर उन्होंने जो, जो, जो पाकिस्तान ने अटैक किया, उसका जो उन्होंने रिटेलिएशन किया, उसका जो पलटवार किया, इस ये भी सब अयूब खान तो अचंभे में पड़ी गए, लेकिन बाकी भी सब अचंभे में पड़ गए। पूरा जो वेस्टर्न पावर थी कि ये शास्त्री जी ने ऐसा आ, किया। तो एक तो सीआईए का हो सकता है, कुछ लोगों ने ये लिखा भी है सीआईए के बारे में कि रॉबर्ट क्रॉली करके है, उसने कुछ लिखा है जो आ, मैं पढ़ा। और आ, इसका तो मैंने बताया खुशवंत सिंह का, इसका संदेह है कि
भारत के कुछ पॉलिटिशियंस शामिल रहे होंगे उसमें।
नहीं, मुझे नहीं लगता है भारत के कोई राज पॉलिटिशियंस में नहीं थे। और इसके अलावा डॉक्टर चुग की पूरी फैमिली का एक रोड एक्सीडेंट एक्सीडेंट में उनकी मौत हो गई, वो इस फिल्म में भी दिखाया, बिल्कुल सच है। और उनका जो अटेंडेंट गया था रामनाथ, उसका दो बार एक्सीडेंट हुआ। पहली एक्सीडेंट में वो बच गया, लेकिन उसके वो पैर चले गए थे। दूसरे एक्सीडेंट में वो मर गया। और तो वो इस ज़रूर कुछ ना कुछ जानता होगा, लेकिन वो बात को फिर कह नहीं पाया, इस बात को उसको मौका नहीं मिला। तो इन सब बातों से प्रतीक से थोड़ा सा होता है डाउट। अच्छा, एक और है अभी आरटीआई में दो दो बार पूछा गया। आरटीआई के जवाब में ये पीएमओ से लिखा गया, जवाब में ये था कि हम उनकी दस्तावेज़ों को हम सार्वजनिक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय हमारे एक विदेशी मुल्क से हमारे संबंध खराब हो सकते हैं और देश की सिक्योरिटी के लिए अच्छा नहीं होगा, जिससे और एक डाउट हो जाता है।
मतलब इसका मतलब यह है कि इसमें विदेशी कोई एक विदेशी ताकत शामिल है उनकी मौत, रहस्यमयी मौत के पीछे।
हाँ, शायद ये कुछ कारण होगा, लेकिन वो आरटीआई के जवाब में है और उन्होंने ये करा है। और चीफ जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, उन्होंने तो पीएमओ को अभी पिछले साल ही लिखा था कि भाई इनका वो सार्वजनिक करिए। और यही नहीं, जो राजनारायण कमेटी की रिपोर्ट है, जनता पार्टी ने 1977 में अपने चुनाव में प्रचार में इस बात को कहा था और बाद में वो कमेटी बनी, वो राजनारायण कमेटी की रिपोर्ट इस समय मिल नहीं रही है, वो भी इस समय उपलब्ध नहीं है।
राजनारायण वही जिन्होंने इंदिरा जी को हराया था।
इंदिरा जी को जिन्होंने हराया था, वो कमेटी की रिपोर्ट हमारे पास नहीं है इस समय सरकार के पास।
मोरारजी भाई से क्या मतभेद थे शास्त्री जी के?
मोरारजी भाई से ऐसे कोई मतभेद नहीं था। मोरारजी भाई थोड़े महत्वाकांक्षी थे और काफ़ी रिजिड थे, तो हाँ, बहुत जिद्दी थे कि तो वो और शास्त्री जी फ्लेक्सिबल थे और मोरारजी भाई थोड़े राइट ऑफ सेंटर थे, जिसको कहते हैं थोड़ा राइटिस्ट, पूरा नहीं कहेंगे लेकिन राइट ऑफ सेंटर।
जिद्दी बहुत थे वो।
और शास्त्री जी जो है वो पंडित जी की विचारधारा लेफ्ट ऑफ सेंटर जिसको कहा जाता है, वो इस विचारधारा के थे। आ, बस यही मतभेद था। जैसे मैंने उनकी महत्वाकांक्षा उनके रिश्तों में बीच बीच हाँ बीच में आ जाती थी।
वो नंबर टू मानते थे नेहरू जी के बाद खुद को।
और शास्त्री जी ने कभी क्लेम नहीं किया वो नंबर टू हैं, लेकिन मोरारजी देसाई को ऐसा शायद लगता था कि प्रधानमंत्री बनने में अगर कोई उनके बीच में आ सकता है, हडल हो सकता है, तो वो लाल बहादुर जी हो सकता है।
सबसे बड़ा रोड़ा अगर कोई है, बाधा कोई है तो जवाहरलाल नेहरू जी के बाद वो शास्त्री जी, वो होता है।
हाँ, तो यही थोड़ा सा था, बट वो राजनीतिक था, उसमें कोई ऐसी बात नहीं, होता रहता है, होता रहता है।
चलिए इतिहास की बात के साथ मैं वर्तमान में आऊँगा कि आप विचारधारा की आप अभी बात कर रहे थे। कांग्रेस ने महाराष्ट्र में अपनी विचारधारा से बहुत बड़ा समझौता किया है शिवसेना के साथ हाथ मिलाकर। शिवसेना कट्टर हिंदुत्ववाद की बात करती रही है, आप उसकी इसी हिंदुत्व की, कट्टर हिंदुत्व की आप लोग सब निंदा करते रहे हो समय समय पर। और आपने जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया उसमें सेकुलर सेकुलर शब्द को बहुत रेखांकित भी किया, अंडरलाइन भी किया, और उद्धव ठाकरे ने विधानसभा में फिर कह दिया कि वो तो कट्टर हिंदुत्व को छोड़ने वाले नहीं है। ये यू टर्न जो कांग्रेस ने लिया है धर्मनिरपेक्ष से कट्टर हिंदुत्व की ओर, क्या सोचते हैं आप?
नहीं देखिए, परिस्थितियाँ इस तरह से निर्मित हुई महाराष्ट्र में, आ, जिसने मैं यही कहूँगा कि हमें थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करने में मजबूर किया। मैं इस बात को मानता हूँ कि ये कॉम्प्रोमाइज़ है और राजनीति अगर देखा जाए तो फुल ऑफ कॉम्प्रोमाइज़ है आजकल।
आजकल?
नहीं, मैं तो ये भी कहता हूँ कि मैंने जिस दिन इलेक्शन का पर्चा भरा और अपने इलेक्शन कमीशन को जो हमने, मैंने एक्सपेंसेस अपने जो खर्चे थे चुनाव के दौरान, उन खर्चों का मैंने जो वर्णन उसमें किया जिस पे मैंने हस्ताक्षर थे, वो वहाँ पे भी कॉम्प्रोमाइज़ था। तो देखिए तो इसमें तो कॉम्प्रोमाइज़ है, राजनीति में आना ही अपने आप में कॉम्प्रोमाइज़ है। तो ये मैं समझता हूँ कि इस समय वहाँ पर महाराष्ट्र परिस्थिति, देखिए शिवसेना ने साफ मना कर दिया कि भारतीय जनता पार्टी के, के साथ वो सरकार नहीं बनाएगी। तो वहाँ पे दो ही परिस्थितियाँ आने, आने वाली थी सामने या निर्मित होने वाली थी। पहली तो ये कि कोई सरकार नहीं रहती और प्रेसिडेंट रूल वहाँ पे बना रहता।
वो इनडायरेक्टली भाजपा का ही शासन हो जाता।
हाँ, हाँ, भाजपा सोचा, और वो ठीक नहीं है। जब जनता ने अपना जनादेश दिया है, जिस तरह से दिया है, उसका उनके पक्ष में था, लेकिन जब वो जनादेश के साथ विश्वासघात हो रहा है, मेरा ऐसा मानना है कि शिवसेना ने अपने आप को उस विश्वासघात से बचाया, क्योंकि अगर वो सरकार नहीं बनाती और आ, आ, सरकार विहीन रहे, सरकार
जनादेश तो भाजपा और शिवसेना के पक्ष में था। मतलब कुल मिलाकर लोहिया लोहिया वाली बात आ गई कि मैं कांग्रेस को हराने के लिए शैतान से भी हाथ मिला सकता हूँ। अब आप कह रहे हैं कि हम भाजपा को पीछे करने के लिए, भाजपा को सत्ता से बाहर करने के लिए हम शिवसेना जैसों से भी हाथ मिला सकते हैं।
अटल बिहारी वाजपेयी का ये रिकॉर्डेड स्टेटमेंट है, आप कहीं निकलवा लीजिएगा, अब तो मीडिया के लोग हैं, आप निकलवा लीजिएगा। जब जनता पार्टी बनी और उन्होंने जनसंघ छोड़ के जनता पार्टी, तो उन्होंने कहा कि आपने सोशलिस्ट से हाथ मिला लिया, तो उनका ये उत्तर था कि कांग्रेस से पिंड छुड़ाने के लिए हम कुछ भी करने के तैयार हैं।
अब आपने कहा भाजपा से पिंड छुड़ाने के लिए हम कुछ भी करने को तैयार हैं।
वो आवश्यक हो गया है, वो आवश्यक है। देखिए, भाजपा को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला था, भाजपा को 105 सीटें जरूर मिली, लेकिन उसको अकेले शासन करने का जनादेश नहीं मिला था। तो हम ये नहीं चाहते थे, कांग्रेस पार्टी ये नहीं चाहती थी कि वहाँ ऐसी परिस्थिति बने, स्थिति आए जबकि राष्ट्रपति शासन रहे और थोड़े दिन के बाद वहाँ चुनाव हो जाए, क्योंकि कोई भी विधायक नहीं चाहता था हमारी पार्टी का दूसरे।
अनिल जी, सवाल ये हो रहा है कि अब आज आपने शिवसेना कट्टर हिंदुत्ववाद हाथ मिला लिया, क्या जवाब दोगे आप केरल में, क्या जवाब दोगे आप तमिलनाडु में, क्या जवाब दोगे आप पश्चिम बंगाल में, क्या जवाब दोगे आप झारखंड में?
देखिए,
वहाँ के मुस्लिम सेकुलर अल्पसंख्यक मतदाता आपसे दूर नहीं चले आएँगे।
नहीं, मैं नहीं समझता हूँ, क्योंकि मेरी कई मुसलमानों से बात हुई, कई मुसलमानों से बात हुई, महाराष्ट्र में बात हुई, बॉम्बे में बात हुई। बॉम्बे एयरपोर्ट जब मैं उतरा तो मुझे वहाँ पे जो प्रोटोकॉल वाले थे, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, but he is a Muslim, तो वो आए तो मैंने ऐसे ही चलते थे, मैंने कहा कि आपको कैसा लग रहा है यहाँ पे? उन्होंने कहा नहीं, ज़रूरी था इस समय जो है ये भारतीय जनता पार्टी से तो अच्छे हैं ज़्यादा।
और शिवसेना ने इसके पहले कांग्रेस को समर्थन भी किया है।
इंदिरा गांधी के ज़माने में।
प्रणब नहीं, प्रणब मुखर्जी का जो राष्ट्रपति का उन्होंने समर्थन किया, फिर उनको समर्थन दिया था, प्रतिभा पाटिल को उन्होंने दिया था, इंदिरा जी को भी समर्थन दिया था।
जी जी, चुनाव में तब दिया था उन्होंने। प्रतिभा ताई पाटिल को दिया था और इंदिरा जी को भी उन्होंने समर्थन दिया था।
तो ऐसी बात नहीं है। और वो हमेशा उन्होंने अधिकांश महाराष्ट्रवाद की बात की, भारतीय जनता पार्टी से मिलने के बाद वो हिंदुत्व की बात करने लगे।
लेकिन अब वो बिहारी बिहार और उत्तर प्रदेश में आपको नुकसान नहीं होगा। वो बिहारी और उत्तर प्रदेश वाले भैया को भगाते रहते थे वहाँ आमची मुंबई।
अब अब तो उनको गले लगा लिया उन्होंने उन्होंने भी तो गले लगा लिया बिहार वालों को और उत्तर वालों को।
चलिए मतलब राजनीति जो है वो जोड़ तोड़ और समझौते की बात आप जिसका कर रहे थे, ज़िक्र।
समझौते की राजनीति कॉम्प्रोमाइज समझौता है, कॉम्प्रोमाइज
सत्रह तारीख को कमलनाथ जी के एक साल होने को जा रहा है। कमलनाथ जी आपके बहुत पुराने मित्र हैं, आपने बहुत साथ साथ काम किया है कांग्रेस में और मध्य प्रदेश को आप लगातार देखते ही रहे हैं। ये एक साल का आकलन करना कोई बहुत उचित नहीं होगा क्योंकि बहुत कम समय है एक साल। लेकिन फिर भी आप किस तरह से कमलनाथ जी की सरकार को देखते हैं या मध्य प्रदेश को देखते हैं?
देखिए कमलनाथ जी मेरे मित्र नहीं, मेरे बड़े भाई हैं और मुझे वो एक छोटा भाई मानते हैं और मुझे अपने कंस्टिट्यूंसी में ले गए थे आज से दो साल पहले लाल बहादुर शास्त्री जी की प्रतिमा का अनावरण करने, और उनकी नम्रता मैंने तब देखी जब उन्होंने छत्तीसगढ़ शहर कांग्रेस कमेटी के कार्यालय में मेरा स्वागत किया और हाथ में वो माला लेके खड़े थे और मुझे पहनाना चाहते थे। मैंने कहा मैं नहीं पहन सकता, आप सीनियर, आप मेरे सीनियर लीडर हैं, लेकिन उस बात को नहीं माने। तो मुझे ये लगा कि ये एक ऐसा नेता है जिसको मतलब ये कि कोई हाई फाई नहीं, ये ये ज़मीनी नेता हैं और ये बहुत कुछ कर सकते हैं मध्य प्रदेश के लिए। जब छिंदवाड़ा मैंने देखा तो लगा ही नहीं कि मैं छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश भारत में, मुझे लगा मैं किसी विदेशी यूरोप में पहुंच गया हूँ इतना।
वो छिंदवाड़ा मॉडल की बात भी करते हैं।
हाँ, तो वो हुआ वहाँ पे। तो ये एक साल में मेरा मेरा ऐसा मानना है कि अभी पिछले कुछ वर्षों में इससे बेहतर मुख्यमंत्री नहीं हुआ है। बहुत ही जिस तरह से ये पूरी सरकार चला रहे हैं, सब भी विधायकों को जोड़ के चल रहे हैं, कहीं कोई टस से मस नहीं हो रहा है, सब संतुष्ट हैं। उनके जो काम हुए हैं, जो उन्होंने पच्चीस हज़ार से इक्यावन हज़ार किया, इसके अलावा जो है वो जो कर्ज माफ़ी हुआ, हाँ, फिर इसके बाद जितने भी एनक्रोचमेंट वगैरह हैं उस पर।
किसानों कर्ज माफ़ी 21 लाख किसानों कर्ज माफ़ी की है।
और मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी जब मैं कल इंदौर हवाई अड्डे पर उतरा तो मैंने देखा रात में, मुझे इसकी जानकारी नहीं थी। तब मैं पहुंचा जहां मेरे ठहरने की व्यवस्था थी, पूरे रास्ते भर 10-12 किलोमीटर मैंने एक भी होर्डिंग नहीं देखी। तो मेरे साथ जो कार्यकर्ता थे, मैंने वो ये क्या चक्कर है भाई, इंदौर तो हिंदुस्तान का सबसे साफ साफ शहर सुथरा शहर है, ये अब ऊपर होर्डिंग आसमान में भी साफ हो गया।
होर्डिंग्स के लिए जाना जाने वाला शहर है।
तो मुझे बताया कि ये सरकार का आदेश है कि जितने भी ये होर्डिंग लगाए जाएंगे वो इलीगल होंगे अगर निगम से आपको परमिशन नहीं है, आप निगम में पैसा तो निगम का निगम का पैसा आने लगा। तो ये इन्होंने काम किया। इसके अलावा जो है और भी आज मैं, मैं, मैं दाल बाफले के लिए मुझे आमंत्रित किया था एक कार्यकर्ता ने यहाँ सुलसिंदा में। तो उन्होंने बताया कि ग्रामीण क्षेत्र के लोग भी बड़े खुश हैं, जब वहाँ काफ़ी फार्मर किसान आ गए और उन्होंने भी बताया कि साहब हम तो बिल्कुल संतुष्ट हैं सरकार से। तो ये काम करने वाले मुख्यमंत्री मिले, भाषण वाले नहीं। इनका मैंने स्टेटमेंट वगैरह बहुत कम पढ़ा, लेकिन ये काम करने वाले, ये उस तरह के नहीं पढ़े कि जो मुख्यमंत्री हुए जैसे शिवराज सिंह साहब बोलते रहे बोलते रहे कि काम कुछ नहीं हो रहा था और इसी दर्जे से वो हार गए चुनाव। तो मुझे तो इन पर पूरा विश्वास है कि ये मध्य प्रदेश का अगले चार वर्षों में नक्शा बदल देंगे। चार वर्ष के बाद जो मध्य प्रदेश हमने अभी पिछले कुछ वर्षों में देखा, वो मध्य प्रदेश नहीं, हम हमको कुछ और ही देखने को मिलेगा।
बहुत धन्यवाद अनिल जी डिजिआना न्यूज़ से बात करने के लिए। और अनिल शास्त्री विश्वास जता रहे हैं, उम्मीद जता रहे हैं कि कमलनाथ एक काम करने वाले मुख्यमंत्री हैं, उनके पास विज़न है और ठोस और त्वरित निर्णय लेते हैं और चार वर्षों में वो मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा जिसकी हमने कल्पना भी नहीं की थी। लेकिन एक गंभीर, इस पूरी गंभीर चर्चा का जो जीस्ट है वो ये है कि लाल बहादुर शास्त्री जैसे सपूत की रहस्यमय मृत्यु का राज खुलना चाहिए और उनकी मौत से संबंधित जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सार्वजनिक होना चाहिए, क्योंकि देश को अपने लाडले बेटे की मौत का सच जानने का हक है। कैसा लगा आपको हमारा कार्यक्रम जरूर बताइए। देखते रहिए डिजिआना न्यूज़। खबरों का सिलसिला जारी है, जारी रहेगा। नमस्कार।